नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त अभिषेक शर्मा और इस वीडियो में बात करने वाले हैं टाटा पावर स्टॉक के बारे में। तो शुरू करते हैं आज के 15 मिनट चार्ट की। अगर मैं बात करता हूं, करीबन एक परसेंट का डाउनफॉल हमें देखने को मिला है। दो सौ पाँच रुपये पैंतालीस पैसे पर ट्रेड करता हुआ स्टॉक नज़र आया, यानी कि क्लोजिंग हमें दो सौ पाँच रुपये पैंतालीस पैसे पर देखने को मिली। थ्री आवर चार्ट की अगर हम बात करते हैं तो अभी भी साइडवेज की तरह बिहेव करता हुआ स्टॉक नज़र आ रहा है, कोई बड़ी तेज़ी देखने को नहीं मिली है। और हमारे रेजिस्टेंस लेवल जो था दो सौ तेरह रुपये छत्तीस पैसे का, अभी तक ब्रेक नहीं हुआ है। हमने पहले भी आपको बताया था कि जब तक इस रेजिस्टेंस लेवल को स्टॉक ब्रेक ना कर दे, कोई भी फ्रेश बाइंग हमें नहीं करनी है, यानी कि अभी भी हमें वेट एंड वॉच की ही स्ट्रेटजी अपनाकर चलनी पड़ेगी। नीचे की तरफ एक सपोर्ट लेवल यहाँ पर बरकरार है एक सौ चौरानवे रुपये पिचासी पैसे का। देखिए, इस सपोर्ट लेवल को as a stop loss use करके चलना है, क्योंकि अगर वापस गिरावट आती है और ये सपोर्ट लेवल फिर से ब्रेक हो जाता है तो 180 तक के लेवल्स भी दिखा सकता है। बात करें टारगेट की, अगर यहाँ से तेज़ी बनती है तो आने वाले ट्रेडिंग सेशंस में जो टारगेट स्टॉक अचीव कर सकता है वो है 210, 215, 220 तक के टारगेट्स भी अचीव होते हुए टाटा पावर में नज़र आ सकते हैं। तो यही स्ट्रेटजी आपको अपनानी है, अभी केवल वेट करें। पोर्टफोलियो में स्टॉक शामिल है, कंटिन्यू होल्ड करके चल सकते हैं। आप चाहें तो अपनी खुद की एनालिसिस, खुद की रिसर्च ज़रूर करके चलें। तो यही बताने के लिए हमने वीडियो बनाई थी। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।